वीडियो के लास्ट में ज़रूर देखना, क्योंकि कुछ लोग को डाउट हो रहा था तो मैंने वीडियो के लास्ट में बता दिया है, तुम लोग पूरा वीडियो देखना। जैसा कि दोस्तों पिछले एपिसोड में हमें दिखाया गया था कि अब मेंग बेहोशी से उठ चुका होता है और पहले से ज़्यादा ताकतवर हो गया है। कंपटीशन में चलने के लिए कह रहा होता है, लेकिन ये प्रिंसेस रहती ये उसे ऑफर करती है, मगर वो डायरेक्ट उसे मना कर देता है। इधर हमें कंपटीशन में दिखाया जाता है जहाँ पर अब एकदम कंपटीशन शुरू हो चुका है और इस तरफ ये बंदा जा रहा होता है मारने के लिए, लेकिन उन्हें मारना इतना भी ज़्यादा आसान नहीं रहता है। पिंकी कहती है कि तुमसे तो कुछ भी नहीं होने वाला है, अब मुझे देखो और सीखो कि आखिर ये कैसे किया जाता है। पिंकी अपने पावर्स का इस्तेमाल करती है और अपने पावर्स की मदद से ये बहुत सारे बीस्ट्स को पकड़ लेती है, लेकिन इन्हें मारना रहता है, पकड़ना नहीं रहता है। यहाँ पर पर्पल आ चुकी होती है, भागने की कोशिश कर रहा होता है तो, और आपको तो पता ही है कि पर्पल बहुत ही ज़्यादा खूंखार है, वो ऐसे किसी को नहीं जाने देने वाली है। वो एक बीस्ट को मार देती है और ये सबसे पहला बीस्ट रहता है जिसे किसी ने मारा होता है। यहाँ पर होस्ट भी कह रहा होता है कि अनएक्सपेक्टेडली गू फैमिली ने सबसे पहला किल किया है, लेकिन ये टेम्परेरी है, ज़्यादा देर के लिए फ़र्क नहीं पड़ने वाला है क्योंकि और भी टीम्स हैं जो कि अभी कर रही है। और वैसे भी अभी अभी तो मैच शुरू ही हुआ है, तुम लोग को नहीं लगता है ये थोड़ा अजीब वाला होस्ट है? और यहाँ पर ये पिंकी कह रही होती है कि सिस देखो, हमने पहला किल किया है सारी टीम्सों में से। तब पर्पल कहती है कि ज़्यादा खुश मत हो, ये तो अभी शुरुआती है। और वो अपने दोनों साथियों से कह रही होती है कि तुम दोनों ज़रा संभल के रहना। हमने दिखाया जाता है वो तीन बंदे आते हैं और कह रहे होते हैं कि हाँ तुमने ज़रा सही कहा, ज़रा संभल ही के रहना। उन तीनों ने इन दोनों को लिटा दिया रहता है और यहाँ पर इसे गुस्सा आ रहा होता है पर्पल को, ये कह रही होती है कि ये तो चीटिंग है, तुमने जानबूझकर ये सब किया है। आप कितनों को मारते हैं इससे फर्क नहीं पड़ता है, फर्क मैजिक कोर से पड़ता है। जिसके पास ज्यादा मैजिक कोर रहेगा वही जीतेगा। तो इन लोगों ने इनका एक मैजिक कोर चुरा लिया रहता है और ये कह रहा होता है तुम्हें पता है मैं सिर्फ यहाँ तुम्हारे मैजिक कोर के लिए नहीं आया हूँ, मैं उस पिंकी को अपने बेड पे भी चाहता हूँ। अब उसके दोनों साथी इन दोनों की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि लाओ उसे हमारे हवाले कर दो। यहाँ पर पिंकी बहुत ज़्यादा डर चुकी होती है और पर्पल भी थोड़ी डरी हुई रहती है। इधर ये बंदा कह रहा होता है तुम चुपचाप हमारे पास आती हो या फिर हमें ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। तब तक हम देखते हैं कि एक फ्लेमिंग स्वॉर्ड अचानक से इनके बीच में आ, आ जाती है और कोई और नहीं बल्कि हमारा मेंग होता है जो इन लोगों को बचाने के लिए आ चुका होता है। वो लोग बहुत ज़्यादा खुश रहती है, कह रही होती है कि तब मेंग कहता है चिंता मत करो, मुझे सारी बातें पता है। पिंकी बहुत ज़्यादा खुश रहती है कि मेंग आ चुका है और कहती है कि मुझे पता है तुम बहुत ज़्यादा ताकतवर हो और स्पेशल भी। पर्पल कह रही होती है इसमें स्पेशल वाली कौन सी बात है। इधर ये कह रहा होता है तुम लोगों की साथ में मारू या फिर एक एक करके मरवाना पसंद करोगे। इधर इस बंदे को गुस्सा आ जाता है और कह रहा होता है तुम मरना चाहते हो क्या बच्चे। और इधर जो हमारा होस्ट होता है वो कह रहा होता है वाह माहौल काफी ज्यादा रोमांटिक हो चुका है क्योंकि अभी अभी मैच शुरू हुआ है और एक गेस्ट आ चुका है। अब पता नहीं कि गू फैमिली की टीम जीतने वाली है या फिर उन तीन बंदों की टीम जीतने वाली है। देखते हैं कि कौन जीतता है। सबसे पहले तो वो दोनों बंदे अपनी पावर को मिलाकर एक बड़ा सा मीटियोरॉइड बनाते हैं और इस पर हमला करने के लिए आते हैं। ये कह रहा होता है तुम्हें क्या लगता है तुम दोनों मुझसे ऐसे ही जीत सकते हो, लेकिन ट्विस्ट ये रहता है कि साइड से कुछ तीर भी आ रहे होते हैं और ये इनकी स्पेशल ट्रिक रहती है। अब ऊपर से मीटियोरॉइड आ रहा है, साइड से तीर आ रहा है, हमारा मैन क्या करेगा? बहुत सिंपल सा टेक्निक है, वो अपनी नई पावर का इस्तेमाल करेगा और जब वो इसका इस्तेमाल करता है तब वो तीनों ही फेंका जाते हैं। मतलब उसकी पावर इतनी ज़्यादा हाई लेवल की रहती है। ये बंदा तो उसे देखकर डर जाता है। मैंग उसके पास आ रहा होता है, ये बंदा कहता है तुम तुम क्यूआई रिफाइनिंग रियलम में कैसे पहुँच गए? तुम, ये बहुत ज़्यादा हाई लेवल वाला होता है। तब तक हम देखते हैं कि पीछे से वो बंदा आ जाता है जिसकी तलाश थी मेंग को, और ये कह रहा होता है, अगर ये क्यूआई रिफाइनिंग रियलम में है तो क्या हुआ, आज तो मैं इसकी जान लेकर ही रहूंगा। ये बंदा स्पेशल आइस टाइप वाला होता है, तो ये अपनी आइस की पावर का इस्तेमाल करता है और हमारे मेंग को जमा देता है नीचे से, और कह रहा होता है तो तुम में क्या बस इतना ही दम था, मुझे लगा था कि तुम ताकतवर होगे, लेकिन जब तुम मेरे खिलाफ लड़ोगे तो ऐसा ही तो होने वाला है। यहाँ पिंकी उसकी मदद करने के लिए जाती है, लेकिन पर्पल उसे रोक देती है और कह रही होती है कि उतना भी ज़्यादा सिंपल नहीं है, क्योंकि दोनों अलग अलग रियलम में है। एक बॉडी रिफाइनिंग होती है, एक क्यूआई रिफाइनिंग रहती है। हालांकि जो हमारा मेंग रहता है वो बड़े आराम से उस बर्फ के गोले से निकल चुका होता है, जिसे देखकर ये हैरान होता है और काफी गुस्से में भी कि आखिर ऐसा कैसे हो गया। मेंग अचानक से आ जाता है, उसकी गर्दन पकड़कर इसे उठा डालता है, कह रहा होता है कि अब तुम हार चुके हो, तुम चुपचाप अपनी हार क्यों नहीं मान लेते हो। लेकिन ये बहुत ही एरोगेंट रहता है, कह रहा होता है कि मैं और हार गया नहीं, मैंने अभी तक हार नहीं मानी है। हाँ तो आखिर तुम क्या ही कर सकते हो, बताओ, मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूँ। तब तक हमें दिखाया जाता है साइड से एक ईगल आता है जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल रहता है। मेंग उस बंदे को साइड में फेंकता है और अपने ड्रैगन को बाहर निकालता है। फिर दोनों जाते हैं और दोनों में घमासान लड़ाई शुरू हो चुकी होती है, फिर दोनों खत्म हो चुके होते हैं। ये उस लड़की का ईगल रहता है। ये कह रही होती है कि मेंग, मुझे पता है कि तुमने उसके साथ शर्त लगाई है, मैं यहाँ नेगोशिएशन करने आई हूँ फोर ग्रेट फैमिलीज की तरफ से, तुम उसे जाने क्यों नहीं देते हो? क्या तुम फोर्थ ग्रेट फैमिलीज के साथ नेगोशिएशन? सुनने में अजीब लग रहा है। ये कहती है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही सुना है, देखो वो डोंगफेंग हार चुका है और हमें पता है कि हारने पर एक हज़ार गोल्ड कॉइन्स देने रहते हैं। ठीक है, हम तुम्हें हज़ार क्या, हम तुम्हें मिलियन गोल्ड कॉइन्स देंगे, लेकिन प्लीज़ तुम डोंगफेंग को जाने दो। लेकिन ये जो बंदा होता है ये कह रहा होता है कि नहीं, मैं अभी तक हारा नहीं हूँ, तुम लोग इसे ऐसे ही पैसे नहीं दे सकती हो। और इधर ये भी कह रहा होता है मुझे नहीं लगता है कि तुम लोग के साथ नेगोशिएशन किसी काम की भी होने वाली है, इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं इस डील को यहीं पे ख़त्म करता हूँ, मैं इसे नहीं छोड़ने वाला हूँ। तब ये लोग कह रही होती ठीक है, मुझे नहीं लगता है कि इसके अलावा हमारे पास कोई और भी रास्ता है। तभी अचानक से पीछे से एक बहुत ही ताकतवर भाला आता है सीधे हमारी मेंग की तरफ, लेकिन वो अपने तलवार से उस भाले के दो टुकड़े कर डालता है। फिर यहाँ पर ये आ चुका होता है ये बंदा, ये बंदा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रहता है मेंग जितना ही, और भाला इसी ने फेंका होता है। ये कह रहा होता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, फोर ग्रेट फैमिलीज की तरफ से जो नेगोशिएशन का प्रस्ताव आया था तुमने उसे ठुकरा दिया, लगातार हमला करते जा रहा होता है। और ये कहता है हाँ ठुकरा दिया तो क्या कर लोगे, बच भी रहा होता है बड़े आराम से। लेकिन जब वो इसके स्वॉर्ड पे हमला करता है तब इसे कुछ अचानक से महसूस होता है, क्योंकि वो जो भाला होता है वो बहुत ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है, लेकिन किसी तरह मेंग उसे संभाल लेता है। पिंकी कह रही होती ब्रदर तुम ठीक तो हो ना? वो कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ मुझे लगा था कि ये आसान होने वाला है, लेकिन इतना भी ज़्यादा आसान नहीं होने वाला है। आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई फोर ग्रेट फैमिलीज की तरफ से तुम्हें जो प्रस्ताव मिला तुमने उसे ठुकरा दिया? ये बंदा कह रहा होता है आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ, अब तुमने ठुकरा दिया तो तुम्हें मरना पड़ेगा। ये भी अपनी स्वॉर्ड्स को बाहर निकाल लेता है और कहता है कौन जिएगा कौन मरेगा वो तो बाद में देखा जाएगा, लेकिन आज आज मैं भी तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ने वाला हूँ। दोनों एकदम खून के प्यासे बन चुके होते हैं एक दूसरे के। फिर दोनों जाते हैं एक दूसरे पे हमला करने के लिए। एक धमक, धमाका होता है। ये बंदा तो पीछे हट गया रहता है, लेकिन हमारे मेंग को भी कुछ नहीं होता है। वो अंदर से एकदम हीरो की तरह बाहर निकलता है और डायरेक्ट एक जोरदार हमला उसके ऊपर करता है, लेकिन वो भी इसके हमले को अपने भाले की मदद से रोक डालता है। इधर धमाका बहुत खतरनाक खतरनाक हो रहा होता है। पिंकी को तो यकीन नहीं हो रहा था कि ऐसा हो रहा है और किसी को यकीन नहीं हो रहा था क्या दोनों के बीच में लड़ाई चल रही होती है। अब इस बंदे ने कह रहा था है कि ठीक है मैं मैं मानता हूँ कि तुम बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो, लेकिन इतने भी ज़्यादा पावरफुल नहीं हो कि तुम मुझे हरा सकते हो। मैं तुम्हें अपनी असली पावर दिखाता हूँ। ये अपने स्पिरिट को बाहर निकाल लेता है, कह रहा होता है कि अब तुम मरने वाले हो। मेंग कहता है कि तुम्ही ने तो मुझसे कहा कि मैं इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा हूँ, रुको मैं तुम्हें दिखाता हूँ। मेंग अपनी स्वॉर्ड को बड़ा कर लेता है, जिसकी वजह से उसकी पावर और भी ज़्यादा ओवरफ्लो हो रही होती है। अब ये फायर वाला स्पिरिट बीस्ट और मेंग का वाटर वाला हमला, दोनों एक दूसरे से टकराते हैं, पूरा चारों तरफ़ एकदम धुआँ धुआँ हो चुका होता है। लेकिन जब धुआँ हटता है तो हम देखते हैं कि दोनों एक दूसरे को कट मार चुके होते हैं। यहाँ पर मेंग के हाथ में बहुत जोरदार कट लगा हुआ रहता है और ये हँसते हुए कह रहा होता है, मेंग, तुम हार चुके हो। मेंग कहता अच्छा जरा देखो तो। अचानक से इसके सर से भी खून निकलने लगता है, क्योंकि इसके सर पे भी एक गहरा कट मेंग ने मार दिया रहता है। लेकिन ये खून को रोक लेता है अपने हाथ की मदद से और और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है कि तुम सचमुच एक काबिल अपोनेंट हो, तुमसे लड़ने में बहुत ज़्यादा मजा आएगा। ये अपने स्पिरिट का अब असली फॉर्म दिखाता है और कह रहा होता है, मरने के लिए तैयार हो जाओ। और इधर ये लोग मेन मेंग के अंदर से आराम से एकदम फुल एचडी क्वालिटी में देख रहे होते हैं बैठ के, इन्हें काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है। तब अब मेंग अपनी असली पावर को बाहर निकालने वाला है, जो उसने क्यूआई रिफाइनिंग टेक्निक की है, उसी टेक्निक को अब ये इस्तेमाल करने जा रहा था और कह रहा होता है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले कि अगला एपिसोड आए दोस्तों, वीडियो पे एक हज़ार लाइक कर देना। और हाँ देखिए, जिसको नहीं पता है, my senior brother is very dangerous के एपिसोड्स खत्म हो चुके हैं। मैंने थंबनेल के ऊपर भी एंड लिख दिया था और साथ ही साथ उस वीडियो की शुरुआत और लास्ट दोनों में बता दिया था कि ये उसका लास्ट एपिसोड होने वाला है। लेकिन फिर भी यार तुम लोग कमेंट करके पूछ रहे हो कि क्यों नहीं आ रहा है एपिसोड।